बहुत सारे लोग लगातार परेशान हैं अपनी सेक्सुअल स्ट्रेंथ को लेकर। आ, कुछ लोगों को erectile dysfunction है या फिर एंजाइटी है या फिर कोई और वीकनेस हो सकती है। लेकिन आ, सबसे बड़ी एक बात है कि देखो आ, यदि आपको erectile dysfunction है या SEXUALDYSFUNCTION है या फिर आपको एंजाइटी है या वीकनेस है, तो आप एक बेसिक बात समझ लीजिए कि आपको फूड ठीक करना होगा, आपको एक्सरसाइज करनी होगी और यदि कोई क्लिनिकल समस्या है तो आपको दवाई भी लेनी होगी। प्लस फोर्थ, आपको अपने पार्टनर के साथ जो आपका कनेक्शन है, जो कनेक्टिविटी है, उस पर भी काम करना होगा। अदरवाइज़ आप टैबलेट खा लीजिए, कुछ नहीं होगा आपको। और आप टैबलेट से यदि आप सोचते हैं कि एक टैबलेट खाने से आपकी जो सेक्सुअल स्ट्रेंथ है वो ठीक हो जाएगी या फिर कोई जादू हो जाएगा या आप बहुत पावरफुल सुपरमैन बन जाएंगे, आप हॉलीवुड बॉलीवुड की मूवी की तरह या पॉर्न की तरह आप पॉर्न स्टार की तरह सेक्स करने लग जाएंगे, तो ये केवल मिथ है, केवल आप मिसगाइड हो रहे हैं सोशल मीडिया पे। इस तरह के वीडियो पर देख के कि आप पाउडर ले लीजिए या फिर आप तेल ले लीजिए या भस्म ले लीजिए या कोई दवाई ले लीजिए, उससे जादू हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। लोग बहुत अच्छी तरीके से ग्लोरीफाई करते हैं, बहुत एम्फेसाइज करके जोर लगा के बोलते हैं, क्योंकि उन लोगों को अपने वीडियो को वायरल करना है या फिर उनके कुछ इंटरेस्ट हो सकते हैं, उन्हें अपनी कुछ दवाइयाँ बेचनी है। लेकिन ये क्लिनिकली सच नहीं है। सच ये है कि यदि आपको अपनी सेक्सुअल पावर को ठीक करना है, यदि सेक्सुअल स्ट्रेंथ को ठीक करना है, तो अगेन I am repeating, चार चीज़ें हैं, जो चार चीज़ें यदि आप ठीक कर पाएंगे तो ये ठीक होगा, अदरवाइज़ ये ठीक नहीं होगा। सबसे पहली बात है कि बॉन्डेशन, अपने पार्टनर के साथ टाइम गुजारना, बात करना, हगिंग, किसिंग, टचिंग, स्मूचिंग करना, यानी फोर प्ले को ज़िंदा करना, दोबारा से रिश्ते में कंटेंट डालने होंगे। सेकंड पॉइंट आता है एक्सरसाइज, जो कि एक्सरसाइज को हम बिल्कुल बाईपास कर देते हैं, एक्सरसाइज हम नहीं करते। एक्सरसाइज के बगैर आपके पेनिस की जो नर्व्स हैं आ, वो ना स्ट्रांग होंगी और ब्लड की सप्लाई प्रॉपरली नहीं होगी। जब तक पेल्विक रीजन आपका स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आपको सेक्सुअल स्ट्रेंथ नहीं आएगी, इरेक्शन नहीं आएगा और आपका टाइम नहीं बढ़ेगा। तीसरी बात है कि ये माइंड और बॉडी का एक कनेक्शन है, आपको मेंटली इसको कनेक्ट करना होगा। मैकेनिकल सेक्स के लिए आप जा रहे हैं तो ये फिर आप छोड़ दीजिए। तो आज हम क्लियर बात करेंगे, क्योंकि पहले वीडियो में दवाई, पहले बहुत सारे वीडियो में हमने दवाई की बात की है, बॉन्डिंग की बात की है, रिलेशनशिप की बात की है, प्लस और भी बहुत सारे हमने मुद्दों को टच किया है। सेक्स एजुकेशन पे हमने बहुत सारे वीडियो बनाए, लेकिन आज हम स्पेसिफिक बात कर रहे हैं एक्सरसाइज का। एक्सरसाइज यदि आप रेगुलरली कर लें तो आपकी जो सेक्सुअल पावर है वो बिल्कुल वापस आ जाएगी, आपको सेक्सुअल स्ट्रेंथ मिल जाएगी, इरेक्शन मिल जाएगा और टाइम भी वापस मिल जाएगा। लेकिन आपको ऑनेस्टी से आपको एक्सरसाइज करनी होगी। <coughs> सबसे पहली एक्सरसाइज है कि आप वॉकिंग करिए।
यदि आप वॉकिंग करेंगे तो वॉकिंग से क्या होता है कि आपको बॉडी ऑक्सीडाइज होती है और ब्लड का सर्कुलेशन आपका बहुत अच्छा होता है, बेटर होता है। उसके बाद है एक <clears throat> कालरी सूत्रा करके एक्सरसाइज होती है जिसमें आपकी पेल्विक मसल्स, यानी कि जो आपका पेल्विक रीजन है उसको क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाता है, ऊपर नीचे किया जाता है, जिससे कि आपकी पेल्विक मसल स्ट्रांग हो जाती हैं। स्क्वाट्स मारिए, लेकिन आप बहुत तेज़ी से मत मारिए, आप आराम से करिए। आप रनिंग करिए, आप कार्डियो एक्सरसाइज करिए। कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइज से भी आपको काफ़ी स्ट्रेंथ मिलेगी, यानी कि आपको थाइज की मसल्स, आपको पेल्विक रीजन की मसल्स, आपको स्क्रोटम रीजन की जो मसल्स हैं उनको स्ट्रेंथन करना है, उनको मजबूत करना है। इसके साथ साथ आप अपने खाने में बादाम शामिल करिए और आलमंड खाइए, वॉलनट खाइए, प्योर कुछ देसी घी आप ऐड कर सकते हैं, और यदि आप नॉनवेज लेते हैं तो एग और आप मटन चिकन भी खा सकते हैं। लेकिन फ़ैट आप थोड़ा सा ऐड कर लें, क्योंकि फ़ैट के अंदर विटामिन ए, ई, डी और के होता है, जो कि डायरेक्टली आपके पेनिस की मसल्स को और आपका जो स्क्रोटम रीजन है, जो पेल्विक फ्लोर है, उसको मजबूत करने में मदद करता है। यदि विटामिन डी या बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है तो आप उसको इमीडिएटली ठीक करिए। प्लस यदि आपको कोई आप डायबिटीज़ हैं, यदि आपको कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है लाइक एनजाइटी, डिप्रेशन, इंसोम्निया, उसको ट्रीट करिए, ब्लड प्रेशर को ट्रीट करिए और रेगुलर एक्सरसाइज करिए। और हफ्ते में केवल एक दिन आप सेक्सुअल एक्सरसाइज करिए, यानी सेक्स एक दिन करिए और थोड़ा सा टाइम गुजारिए, तो आप देखेंगे कि ये प्रॉपरली सारी चीज़ें ठीक हो गई हैं। Thank you very much and take care yourself.